Welcome to the future digital. आप लोग, आप सभी का स्वागत है और आशा है कि आप लोग अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे तरीका से कर रहे हैं। हम लोग ये क्लास 11th के लिए Mathematical Tools का कोर्स लेकर आए हैं। अगर आप इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो the future digital application download कीजिए, प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। और वहाँ पर आप लोग बैच कोड जो फिजिक्स के लिए है क्लास 11th के लिए, आप बैच कोड डालने के बाद आप रिक्वेस्ट भेजेंगे तो आप आपका रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लिया जाएगा और फिर आप इस क्लास का आनंद ले सकते हैं या फिर इस क्लास को आप लोग कर सकते हैं। तो हमारा जो बैच कोड है यहाँ पर फिजिक्स के लिए, वो बैच कोड आप लोग एक बार लिख लीजिए, P H Y T F D F one one, ये आपका बैच कोड है। इस बैच कोड को जैसे ही आप लोग डालेंगे बैच रिक्वेस्ट में तो आप लोगों को ज्वाइन कर लिया जाएगा। तो आप लोग the future digital application जरूर डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आज हम लोग आ, क्या करना है। आज हम लोग का थर्ड क्लास है, यहाँ पर Mathematical Tools हम लोगों का चल रहा है, बेसिक मैथमेटिक्स चल रहा है फॉर ऑल एकेडमिक क्लासेस के लिए। जो फिजिक्स में मैथमेटिक्स की जरूरत होती है, इसको हम लोग heart and soul of physics बोल सकते हैं कि ये आपका क्या है, हार्ट और सोल है। बिना इसके आप लोग क्या कर सकते हैं, एक भी कदम आगे नहीं बढ़ सकते हैं फिजिक्स में, ठीक है। आ, हर जगह आपको प्रॉब्लम होगा। लेक्चर नंबर वन जो है वहां पर हम लोग मैथमेटिक्स का इंपॉर्टेंस समझे थे कि कितना इंपॉर्टेंट है मैथमेटिक्स। जो नए बच्चे यहाँ पर ज्वाइन कर रहे होंगे उनको लग रहा होगा कि फिजिक्स में मैथमेटिक्स क्यों पढ़ाया जा रहा है। तो अगर ऐसा सवाल है आपके मन में तो लेक्चर नंबर वन आप जाके जरूर देखें, ये सारी की सारी डॉट क्लियर हो जाएगी। Mathematical Tools का ये लेक्चर नंबर थ्री है। लेक्चर नंबर वन और टू ऑलरेडी हम लोग कवर कर चुके हैं। वन और टू में हम लोग ट्रिगोनोमेट्री देखे थे, फर्स्ट में भी और सेकंड में भी। जो ट्रिगोनोमेट्रिक फॉर्मूला है उसका एप्लीकेशन किस तरीका से आ, पूछे जाएंगे ट्रिगोनोमेट्री से क्वेश्चन, ये सारी चीजें हम लोग देख चुके हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग वन और टू जरूर जाके देखिएगा। आज जो हम लोग करने वाले हैं ये करने वाले हैं Quadratic Equation, यानी कि हिंदी वाले मीडियम, हिंदी मीडियम वाले जो बच्चे होंगे वो पढ़ के आए होंगे द्विघात समीकरण। तो इसी को हम लोग आज डील करेंगे। एक छोटा सा टॉपिक है और आज हम लोग इसको कंप्लीट ही कर लेंगे जो भी समय लगे, ठीक है। तो आप लोग धैर्य रख के पढ़िए और फिर से यहाँ पर the future digital application आप लोग डाउनलोड कीजिए। तो यहाँ पर चलिए Quadratic Equation सबसे पहले हम लोग देखते हैं होता क्या है, ठीक है। अगर देखिए हिंदी में यहाँ पर अगर चलेंगे तो क्वाड्रेटिक का मतलब होता है हिंदी में द्विघात, यानी द्विघात का क्या मतलब हुआ कि एक वैसा इक्वेशन जिसका पावर यानी कि घात, जिसका पावर मैक्सिमम कितना होता है, टू होता है, जिसका पावर मैक्सिमम टू होता है, इसको हम लोग बोलते हैं Quadratic Equation, ठीक है। तो देखिए an equation is of the form a x square plus b x plus c equal to zero, जहां पर ए का वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए। ए का वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए, इसका ये मतलब हुआ कि एक्स स्क्वायर का जो टर्म्स है वो उस इक्वेशन में रहना ही रहना चाहिए।
एक्स स्क्वायर का रहेगा, साथ ही साथ एक्स स्क्वायर से कम पावर वाला यानी एक्स का पावर वन रहेगा और उसके बाद कोई कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। लेकिन एक्स स्क्वायर का पावर होना ही चाहिए। हो सकता है कि इसमें एक्स ना रहे या फिर ये भी हो सकता है कांस्टेंट के जगह पे जीरो रहे, ना रहने का मतलब है जीरो रहे, ठीक है। लेकिन एक्स स्क्वायर का टर्म जो है वो होना ही चाहिए, तब ये Quadratic Equation बनता है और इसको हम लोग Quadratic Equation बोलते हैं। तो इस फॉर्म का जो भी इक्वेशन रहेगा इसको हम लोग बोलेंगे Quadratic Equation. अब यहाँ पर एग्जाम्पल देखिए, five x square minus four x plus two, यहाँ पर क्या है five x square, x square का मैक्सिमम पावर है यहाँ पर, यहाँ पर एक्स का पावर वन है और यहाँ पर ये कांस्टेंट टू है, तो यहाँ पर एक्स का मैक्सिमम पावर कितना है, टू है। <clears throat> That's why ये क्या हो गया आपका Quadratic Equation आ गया। ए के जगह पे यहाँ पे कितना है, फाइव है, ये आपका ए के जगह पे, बी के जगह पे कितना है, तो बी के जगह पे यहाँ पे है माइनस फोर और सी के जगह पे कितना है, तो सी के जगह पे यहाँ पे है आपका टू। तो ये आपका एक Quadratic Equation का एग्जाम्पल हो गया। फिर यहाँ पर आप देखेंगे कि रूट टू एक्स स्क्वायर यहाँ पर क्या है इक्वल टू जीरो, ये भी एक तरह के Quadratic Equation का एग्जाम्पल है, क्योंकि यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर का टर्म्स है, एक्स वाला टर्म्स नहीं है, यानी कि आप जो बी एक्स कह रहे हैं वो नहीं है और सी नहीं है, तो जो नहीं है उसको हम लोग जीरो मान लेते हैं, ठीक है। तो अब आप बोलेंगे कि एक्स स्क्वायर का टर्म नहीं रहेगा तब भी इसको जीरो मान लेंगे, तो ऐसा नहीं होगा, एक्स स्क्वायर का टर्म्स होना ही होना चाहिए तभी ये Quadratic Equation कहलाएगा। तो ये एग्जाम्पल है आपके Quadratic Equation के, आप लोग को समझ में आ रहा होगा। अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं रूट्स एंड सॉल्यूशन, कि what is roots and what is solution. Roots किसको बोलते हैं, सॉल्यूशन किसको बोलते हैं। देखिए जैसे कोई भी Quadratic Equation होता है x square minus four x plus three equal to zero, तो इस इक्वेशन में अगर आप देखेंगे तो ये आपका हो गया right hand side R H S जिसको आप लोग बोलते हैं, और ये इक्वलिटी के ये बराबर के इस साइड वाला हो गया एल एच एस। तो राइट हैंड कितना है, जीरो है, ठीक है। तो अगर आप लोग क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड में एक्स का अलग अलग वैल्यू रखेंगे, ठीक है, रख के यहाँ पर हम लोग जांचेंगे एक्स का वो वैल्यू जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर देता है, मतलब जो राइट हैंड साइड में है वही लेफ्ट हैंड साइड में ला देता है। एक्स के उस वैल्यू को हम लोग क्या बोलेंगे कि इस इक्वेशन का रूट्स बोलेंगे। फिर से एक बार आप लोग समझिए, एक्स का वो वैल्यू जो किसी इक्वेशन को सेटिस्फाई कर देता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्स के उस वैल्यू को हम लोग रूट्स बोलते हैं या फिर सॉल्यूशन बोलते हैं, ठीक है। अगर ये इक्वेशन अगर y में होता यानी कि y square minus four y plus three equal to zero, तब y का अलग अलग वैल्यू रख के हम लोग देखते हैं और y का वो वैल्यू जो इसको सेटिस्फाई कर देता है। सेटिस्फाई करने का मतलब है कि L H S R H S के बराबर हो जाता है, उस y के उस वैल्यू को हम लोग रूट्स बोलेंगे या फिर सॉल्यूशन बोलेंगे। मतलब क्या है, यहाँ पर देखिए पॉइंट करके लिखा गया द वेरिएबल या ई एस, देखिए एक भी हो सकता है वेरिएबल और उससे ज्यादा भी हो सकता है, that satisfies the equation is called roots. Variable का वो वैल्यू जो किसी इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रूट्स बोलते हैं। जैसे यहाँ पर x इक्वल टू वन, आप देखेंगे वन का यहाँ पर वन रख के देखिए तो कितना आ जाएगा, इस इक्वेशन में अगर आप वन रखेंगे तो कितना आ जाएगा, वन का स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है।
फिर कितना आ जाएगा, फिर आ जाएगा माइनस फोर और इंटू यहाँ पर एक्स है तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा यहाँ पर फोर इंटू वन आ जाएगा, ठीक है, और प्लस यहाँ पर थ्री आ जाएगा। इसको आप सोल्व कीजिए कितना आएगा, देखिए थ्री यहाँ से थ्री प्लस वन फोर आ गया और माइनस फोर जीरो, यानी कि ये इक्वेशन को सेटिस्फाई कर गया, क्योंकि आरएचएस में भी कितना है जीरो है, इसीलिए x इक्वल टू वन जो है इस इक्वेशन का क्या हो जाएगा, रूट हो जाएगा। आप लोग ये चीज देख सकते हैं, ठीक है। एक और चीज आप लोगों को ध्यान रखना है कि कितने रूट्स होंगे। देखिए कोई भी इक्वेशन होता है, चाहे उसके पावर में टू हो, थ्री हो, फोर हो, फाइव हो, सिक्स हो, तो जितना मैक्सिमम पावर होता है उस इक्वेशन का उतना ही रूट्स होता है। तो यहाँ पर इस इक्वेशन का आप एक रूट निकाले हैं, एक और रूट यहाँ पे छुपा हुआ है, तो आप लोग क्या करेंगे, अलग-अलग वैल्यू यहाँ पे रख के इसको देखेंगे। जैसे वन रख के देखिए, चलिए सही है, टू रख के देखिए, थ्री रख के देखिए, वन पॉइंट फाइव रख के देखिए, सिक्स पॉइंट फाइव रख के देखिए, सब कुछ रख के देखिए और देखिए और एक और होगा जो कौन सा सेटिस्फाई कर रहा है। तो आप लोग रख के यहाँ पर देखेंगे, but practically it is not possible, ये संभव नहीं है कि आप इतने सारे वैल्यू को रख के देखें, ठीक है। तो इसका कोई ना कोई तरीका तो होगा रूट्स निकालने का। हाँ तरीका है, इस स्लाइड के बाद हम लोग देखेंगे यहाँ पर। फिर देखिए यहाँ पर रूट्स क्या है, x into x minus one equal to zero, ये भी एक तरह का Quadratic Equation है और यहाँ से भी आप रूट्स निकाल सकते हैं। यानी कि इसको सेटिस्फाई करने के लिए क्या क्या चाहिए, x इक्वल टू जीरो और x इक्वल टू वन, ये दोनों इसको क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। मतलब इस इक्वेशन का दो यहाँ पर सोल्यूशन हो गया, x इक्वल टू एक तो जीरो हो गया और दूसरा हो गया वन। फिर यहाँ पर है x square equal to four. अब यहाँ पर x का क्या क्या वैल्यू रखेंगे जो इसको सेटिस्फाई करेगा, वही क्या होगा कि x का यहाँ पर इस इक्वेशन का क्या हो जाएगा, सोल्यूशन हो जाएगा। तो यहाँ पर इसके लिए आ जाएगा x इक्वल टू टू और प्लस टू और माइनस टू आ जाएगा, जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर देगा। तो मतलब क्या है, रूट्स और सॉल्यूशन क्या होता है कि किसी वेरिएबल का वो वैल्यू जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है, यानी कि उस इक्वेशन में रखने के बाद अगर एलएचएस का वैल्यू आरएचएस के बराबर हो जाता है तो वेरिएबल के उस वैल्यू को हम लोग क्या बोलते हैं, रूट्स बोलते हैं या फिर सॉल्यूशन बोलते हैं। अब हम लोग यहाँ पर क्या है, हिट एंड ट्रायल मेथड जो है, हिट एंड ट्रायल मेथड का ये मतलब होता है कि x इक्वल टू वन रखे, टू रखे, वन पॉइंट फाइव रखे, वन पॉइंट सिक्स रखे, वन पॉइंट जीरो जीरो फाइव रखे और चेक कर रहे हैं बार बार, ठीक है, हिट कर रहे हैं अपने मन से कोई नंबर और ट्राई कर रहे हैं, हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो ये एक प्रैक्टिकल अप्रोच नहीं है किसी भी क्वेश्चन को सोल्व करने का, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास पूरी दुनिया में क्या है, इनफाइनाइट नंबर है, तो आप किस किस का चेक करेंगे। तो इसीलिए क्या है, इस Quadratic Equation को सोल्व करने के लिए एक तरीका बनाया गया है, ठीक है, ये तरीका इसको हम लोग श्रीधराचार्य जो रूल है इसके नाम से जानते हैं, श्रीधराचार्य रूल के नाम से इसको जानते हैं, ठीक है। तो ये तरीका एक बनाया गया, इसके मेथड से आप लोग क्या कर सकते हैं, इसको सोल्व कर सकते हैं। हालांकि क्लास नाइन्थ और टेंथ में आप लोग ये चीजें जरूर किए होंगे, बट फिर भी एक बार हम आप लोगों को रिवाइज करवा देते हैं। देखिए अगर आपके पास a x square plus b x plus c equal to zero एक Quadratic Equation है, तो इसका कितना रूट होगा, दो रूट होगा, एक होगा अल्फा और दूसरा होगा बीटा, मान लेते हैं। तो अल्फा का वैल्यू कितना होगा, तो अल्फा का वैल्यू होता है आपका माइनस बी यहाँ पर ये माइनस नहीं है, ठीक है, ये माइनस यहाँ पर नहीं है, इसको यहाँ पर आप लोगों को नोट नहीं करना है। तो minus b plus root d by two a, minus b plus root d by two a. तो बी का, बी क्या होता है, तो एक्स के बगल का जो वैल्यू होता है वो बी होता है, सी यहाँ पर यह है कांस्टेंट और ए क्या है, एक्स स्क्वायर के बगल का है। तो ये चीजें यहाँ पर हम लोग रख देंगे तो अल्फा निकल जाएगा। और बीटा में क्या होता है, सेम यही फॉर्मूला होता है, बट यहाँ पर प्लस के जगह पर क्या आ जाता है, माइनस आ जाता है। तो इस तरीका से आप अल्फा और बीटा निकाल सकते हैं। यहाँ पर एक नया चीज आया है कैपिटल डी। देखिए कैपिटल डी का मतलब होता है डिस्क्रिमिनेंट, ठीक है, और इसका वैल्यू होता है b square minus four A C. Capital D का मतलब होता है डिस्क्रिमिनेंट और इसका वैल्यू होता है b square minus four A C. अभी हम लोग एक क्वेश्चंस करेंगे तो ये श्रीधराचार्य मेथड जो है, रूल जो है, ये समझ में आ जाएगा कि इस मेथड से हम लोग किस तरीका से सॉल्व करते हैं। ये अब यहाँ पर देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब आप इक्वेशन को सॉल्व करते हैं यहाँ पर तो अल्फा का वैल्यू निकालने के लिए आप लोगों को क्या करना पड़ता है, जैसे कि minus b plus root under d, ठीक है, ये रूट डी मतलब इस डी का रूट आपको निकालना पड़ेगा। अब बताइए कि कोई भी नंबर है जो रूट के अंदर है, ठीक है, ये क्या है, रूट के अंदर है, तो किसी भी नंबर का रूट निकलता है तो वो नंबर पॉजिटिव होना चाहिए या फिर निगेटिव होना चाहिए। तो आपका आंसर होगा कि पॉजिटिव होना चाहिए, क्योंकि निगेटिव का रूट आप लोग नहीं निकाल पाते हैं। तो अगर मान लेते हैं कि आप d का वैल्यू निकाले, यानी कि b square minus four A C निकाले और इसका वैल्यू यहाँ पर पॉजिटिव आ गया, तो पॉजिटिव आ गया तब तो कोई बात नहीं है, d का वैल्यू पॉजिटिव अगर आ गया तो तब तो इक्वेशन क्या होगा, सॉल्यूशन हो जाएगा और इसका दो रियल रूट होगा अलग अलग, ठीक है। क्यों, क्यों ऐसा क्यों होगा, देखिए d यहाँ पर पॉजिटिव आ गया तो इसका वैल्यू निकल जाएगा, तो एक बार हो जाएगा प्लस और एक बार यहाँ पर हम इसको माइनस करेंगे तो दोनों रूट यहाँ पर अलग अलग होगा, ठीक है। तो d अगर जीरो से बड़ा होगा तो क्या होगा, इसका रूट होगा, दो रूट होगा। तो ये कंडीशन आप लोगों को ध्यान रखना है। अब d कैसे निकालेंगे, तो d इस फॉर्मूला से निकालेंगे। अगर d का वैल्यू जीरो आ गया, ठीक है, देखिए यहाँ पर अगर जीरो आ गया तो जीरो प्लस जीरो और यहाँ पे क्या माइनस जीरो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, इसका क्या होगा आपका एक ही सॉल्यूशन होगा, वन रियल सॉल्यूशन होगा। और अगर d का वैल्यू निगेटिव आ गया तो कोई सॉल्यूशन नहीं होगा। देखिए सभी Quadratic Equation का ये जरूरी नहीं है कि उसका रियल सॉल्यूशन हो ही, कुछ ऐसे हो सकते हैं जिनका कोई सॉल्यूशन ना हो, यानी कि कोई भी नंबर डालने के बाद उसमें क्या हो, सेटिस्फाई नहीं करता हो। तो ये कैसे पता चलेगा, तो ये पता चलेगा d के वैल्यू से। पहले आप लोग d का वैल्यू निकाल लेंगे, अगर d का वैल्यू पॉजिटिव रहेगा या फिर जीरो रहेगा तो आगे बढ़ेंगे, और अगर निगेटिव रहेगा तो आगे बढ़ने की कोई जरूरत नहीं, वहां पर लिख देना है कि नो रियल रूट्स, इसका कोई भी रियल वास्तविक सॉल्यूशन नहीं होगा। तो ये चीज है आपका रूट्स ऑफ इक्वेशन, इसका हम लोग किस प्रकार से रूट्स निकालते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, होप आप लोगों को समझ में आ रहा है। देखिए कहीं पर किसी भी तरह की किसी को भी कोई अगर प्रॉब्लम है तो आप यहाँ पर क्या कीजिए, फर्दर आप मैसेज कीजिए उस ग्रुप में जो आपका ग्रुप बना हुआ है क्लास का, जो बैच जहाँ पर आप चीज़ों को शेयर करते हैं वहाँ पर जरूर शेयर किया कीजिए कि यहाँ पर दिक्कत हो गया, जो नेक्स्ट क्लास आएगा उसमें हम लोग जरूर सॉल्व करेंगे। या फिर आप मैसेज भी कर सकते हैं, पर्सनली भी कर सकते हैं अगर ग्रुप पे आप नहीं करना चाहते हैं तो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब यहाँ पर देखिए कि सम ऑफ रूट्स क्या होता है। जैसे रूट्स यहाँ पर था x square plus b x plus c, इसका दो रूट था, एक था अल्फा और दूसरा था बीटा। तो अगर दोनों का रूट हम लोग का सम निकालेंगे तो यह आ जाएगा माइनस बी अपॉन ए। इस फॉर्मूला को आप याद रख सकते हैं, minus b upon a. Minus b और ए क्या है ये आप समझ रहे हैं भली बात ही। ए क्या होता है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है, एक्स स्क्वायर के जो बगल में होता है उसी को ए बोलते हैं, जो एक्स के बगल में होता है उसको बी बोलते हैं, और जिसके जिसमें एक्स वगैरह नहीं लगा होता है, कांस्टेंट होता है, इसको हम लोग सी बोलते हैं। तो अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू होता है माइनस बी बाई ए, और प्रोडक्ट अगर रूट का निकालेंगे तो ये आ जाएगा सी अपॉन ए। एक फॉर्मूला है अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर, ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, इक्वल टू ए प्लस बी का whole square into four a b, या फिर अल्फा बीटा में है तो माइनस फोर अल्फा बीटा, तो ये इसका फॉर्मूला है, ये आप लोग याद रखेंगे। तो ये था आपका कंप्लीट Quadratic Equation. हम समझने के लिए क्या करते हैं, एक क्वेश्चन आप लोगों से सोल्व करवाते हैं। यहाँ पर हम अलग-अलग दो मेथड से हम लोग यहाँ पर सोल्व करेंगे, आप लोग इसको ध्यान से देखेंगे शांतिपूर्वक, क्योंकि इसके बाद यही आपका क्या है प्रॉब्लम प्रैक्टिस है, और इसी से आप लोगों का सारा कंसेप्ट क्लियर होगा। यहाँ पर देखिए कह रहा है कि find the solution of six x square minus five x plus one equal to zero. ठीक है, कह रहा है कि इसका आप सॉल्यूशन निकालिए। पहली चीज, ये जो इक्वेशन दे रखा है ये इक्वेशन एक Quadratic Equation है, है ना, क्योंकि यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, माइनस फाइव एक्स है और प्लस वन है, a x square plus b x plus c के फॉर्मेट पर है, तो Quadratic Equation है। ये कह रहा है कि also find the sum and product of, चलिए ये हम निकाल लेंगे। ठीक है, जब रूट निकाल लेंगे तो रूट का सम भी कर लेंगे और साथ ही साथ प्रोडक्ट भी कर लेंगे। तो इसको, इसका हम लोगों को रूट निकालना है। तो देखिए गिवन यहाँ पर क्या देख रहा है, देखिए एक चीज है, जो बच्चे अभी टेंथ करके इलेवेंथ में गए हैं वो चीजों को ज्यादा स्किप कर रहे हैं, यानी कि आप, आप स्किप करने का मतलब स्टेप गायब कर दे रहे हो कि यहाँ से लिखने के बाद सीधे उठा के यहाँ लाना चाहता है, अपने मन में सोचता है कि सीधा यहाँ आ जाए। देखिए ऐसा नहीं होता है, अगर ऐसा अभी से आप लोग करेंगे तो फिर मुसीबत में फंसेंगे, आप लोगों को समझ में नहीं आएगी। तो अभी से स्टेप बाय स्टेप करना है, मैं भी स्टेप बाय स्टेप ही लिख रहा हूँ कि जैसे गिवन दे रखा है six square minus five x plus one equal to zero. आप थोड़ा याद कीजिए, जो बच्चे हिंदी मीडियम से होंगे द्विघात समीकरण पढ़े होंगे, या फिर जो Quadratic Equation है तो वहां पर आप एक पढ़ते थे फैक्टराइजेशन मेथड। हम लोग क्या करते थे कि मिडिल वाले टर्म को, जो बीच वाला होता है यानी एक्स वाला जो होता है, इसको हम लोग फैक्टराइज करते हैं। ठीक है, जैसे यहाँ पर इस एग्जाम्पल समझिए, यहाँ पर बीच में क्या है माइनस फाइव एक्स, इसको हम लोग फैक्टराइज करेंगे। फैक्टराइज करने का मतलब है विभाजन करेंगे दो भाग में, इस तरीका से करेंगे, ध्यान देंगे, बीच वाले एक्स वाले टर्म्स को इस तरीका से हम लोग दो भाग में बांटेंगे कि जो दोनों भाग है उसका प्रोडक्ट इन दोनों के प्रोडक्ट के बराबर हो जाए, ये वाला और ये वाला।
इन दोनों के प्रोडक्ट के बराबर हो जाए। वंस अगेन फिर से एक बार सुनिए कि मिडिल वाले टर्म को यानी कि माइनस फाइव एक्स को इस तरीका से दो भाग में हम लोग डिवाइड करेंगे कि इन दोनों का जो प्रोडक्ट है वो दोनों लास्ट वाला यानी कि वन और सिक्स एक्स स्क्वायर के प्रोडक्ट के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो अगर सिक्स एक्स स्क्वायर और वन का अगर आप प्रोडक्ट करेंगे तो कितना आएगा, तो ये आएगा आपका सिक्स एक्स स्क्वायर ही आएगा। मतलब इसको आपको इस तरीका से डिवाइड करना है कि ये दोनों का प्रोडक्ट करने के बाद सिक्स एक्स स्क्वायर आ जाए। तो देखिए यहाँ पर हम करते हैं, यहाँ पर सिक्स एक्स स्क्वायर यहाँ पे बचा हुआ है, ठीक है, माइनस, अब देखिए माइनस फाइव एक्स को आप minus three x minus two x लिख सकते हैं, ठीक है। कोई माइनस फाइव एक्स को minus four x minus x लिख सकता है, लेकिन इससे काम नहीं चलेगा, क्योंकि आप लोगों को इस तरह से फैक्टराइज करना है कि इन दोनों का जो प्रोडक्ट होना चाहिए वो इसके और इसके प्रोडक्ट के बराबर होना चाहिए। तो अच्छा बताइए इन दोनों का प्रोडक्ट कितना है, थ्री टू जा six x square minus minus plus, यानी कि प्लस सिक्स स्क्वायर हो गया, यहाँ पर वैलिड हो गया क्योंकि इनका भी प्रोडक्ट यही है, तो यही इसका सही फैक्टराइजेशन है। अब हम लोग क्या करते हैं, इन दोनों में देखते हैं, ठीक है, इरेज कर लेते हैं थोड़ा। हम्म, अब देखिए हम इन जब फैक्टराइज कर दे तो इन दोनों में देखते हैं क्या कॉमन है, तो इसमें दोनों में कॉमन है थ्री एक्स, ठीक है, तो थ्री एक्स कॉमन है, तो यहाँ अगर इसमें से थ्री एक्स कॉमन ले लेंगे तो बच जाएगा टू एक्स, और यहाँ से थ्री एक्स ले लेंगे तो बच जाएगा वन। फिर इन दोनों में हम लोग देखते हैं क्या कॉमन है, तो कुछ भी वन कॉमन है तो माइनस वन यहाँ पे ले लिए, तो ये बच गया टू एक्स और माइनस इंटू प्लस कितना हो जाएगा माइनस, तो माइनस वन बच गया, ठीक है। तो ये चीज हम लोग यहाँ पर कॉमन ले लिए। ये <clears throat> देखिए आप लोग टेंथ के बुक में होगा, जो पढ़े होंगे जाकर एक बार जरूर इसको रिवाइज कीजिए, जैसे ही आप लोग, जैसे आप लोगों को समझ में आता है वैसे कीजिए, ठीक है, लेकिन रिवाइज जरूर कीजिए। अब अगर इस पूरे में हम लोग देखेंगे तो देखिए टू एक्स माइनस वन यहाँ भी है और टू एक्स माइनस वन यहाँ भी है, मतलब दोनों जगह है, तो यहाँ से हम लोग ले लिए common two x minus one, तो यहाँ पर क्या बच गया, यहाँ बच गया थ्री एक्स और यहाँ बच गया माइनस वन, तो यहाँ पर बच गया three x minus one equal to zero, मतलब क्या आ गया two x minus one into three x minus one equal to zero. अब देखिए दो नंबर का प्रोडक्ट जीरो है, कौन कौन सा नंबर है, एक तो है टू एक्स माइनस वन और दूसरा है थ्री एक्स माइनस वन। अब बताइए अगर दो नंबर का प्रोडक्ट अगर जीरो है तो ये जीरो कैसे हो सकता है। देखिए x into y suppose that कि अगर इसका प्रोडक्ट जीरो है, इसका क्या मतलब हुआ, देखिए इसका ये मतलब हुआ या तो एक्स जीरो होगा या फिर वाई जीरो होगा, मतलब दोनों में से कोई एक जीरो होना चाहिए या फिर दोनों जीरो हो। तो यहाँ पर क्या है कि ये, ये इन दोनों, इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो है, इसका मतलब है कि two x minus one equal to zero हो सकता है या फिर three x minus one equal to zero हो सकता है। तो यहाँ से आपका दो सोल्यूशन निकल के आया, x equal to one by two और x equal to one by three, ये निकल के आया आपका फैक्टराइजेशन मेथड से ये सोल्यूशन निकल के आया, ठीक है। तो ये चीज है।
आप लोग क्या करेंगे, जब कभी भी फिजिक्स में क्वेश्चन आएगा और Quadratic Equation कहीं पर दिखाई देगा, उसको सोल्व करना है तो कोशिश करेंगे कि फैक्टराइजेशन मेथड ही यूज करें, वो फॉर्मूला वाला नहीं करे। और ये तो काफी आसान बन जाता होगा आप लोगों के लिए जब इसको पढ़ते होंगे तो क्लास टेंथ में। तो अगर मान लेते हैं कहीं पर डॉट हो जाता है, तो अगर आप क्लास टेंथ में ही पढ़े हैं तो झट आप क्या कीजिए, आज ही के दिन आप क्या कीजिए कि क्लास टेंथ का मैथ उलटिए और उसको एक बार देख जाइए, ठीक है, अच्छे से उनको रिवाइज कर लीजिए। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और इसका जो ये फर्स्ट मेथड है फैक्टराइजेशन मेथड, उसके अलावा अभी जो हम लोग फॉर्मूला बताए थे ये आप देख सकते हैं श्रीधराचार्य, ठीक है, श्रीधराचार्य मेथड जो है ये ये जो मेथड है इस फॉर्मूला से भी हम लोग यहाँ पर अब कैलकुलेट करने की इसको कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए अब श्रीधराचार्य मेथड, श्रीधराचार्य मेथड ये मेथड है। अब इसमें हम लोग क्या करते हैं, दे, दे रखा क्या है six square minus five x plus one equal to zero, ये दे रखा है। पहला चीज ए का वैल्यू कितना है, तो देखिए एक्स स्क्वायर के जो बगल में होता है वही ए होता है, यानी कि ए का वैल्यू सिक्स है। बी का वैल्यू कितना है, तो जो एक्स के बगल में होता है यानी कि माइनस फाइव, तो बी का वैल्यू है माइनस फाइव। और सी कितना है, जो उसके बाद प्लस में होता है, ठीक है, यहाँ पर इस आर एच एस जीरो करने के बाद तो इसको करेंगे यहाँ वन आ गया, यानी कि सी का वैल्यू यहाँ वन आ गया। अब इसको सॉल्व करने के लिए श्रीधराचार्य मेथड है, सबसे पहले हम लोग निकालेंगे डी का वैल्यू। तो डी कितना होता है, b square minus four a c, यानी कि बी का वैल्यू माइनस फाइव का स्क्वायर माइनस फोर, ए का वैल्यू आ गया सिक्स और ये वन, यानी कि पच्चीस माइनस चौबीस यानी कि वन आ गया। डी का वैल्यू कितना आ गया, वन आ गया। अब डी आ गया तो अल्फा आप निकाल दीजिए यहाँ से और बीटा निकाल दीजिए। फॉर्मूला तो आपके पास है ही कि minus b plus root d by two a और बीटा हो जाएगा minus b minus root d by two a. अब सबका वैल्यू यहाँ पर रखिए, देखिए माइनस का माइनस और बी के जगह पे कितना माइनस फाइव, यानी कि ये रख दिया हम लोग माइनस फाइव, ठीक है, फिर प्लस और रूट डी यानी कि रूट वन, इसको सोल्व करने के बाद भी आएगा वन बाई टू और वन बाई थ्री ही इसका सोल्यूशन आएगा। जो पिछला जो फैक्टराइजेशन मेथड था आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ भी वन बाई टू आया है और साथ ही साथ यहाँ भी वन बाई थ्री आया है, दो सोल्यूशन आया है और इस मेथड से भी वन बाई टू और वन बाई थ्री आया है, तो ये चीजें हैं, ठीक है। तो आप दोनों में से किसी भी मेथड से चीजों को सोल्व कर सकते हैं। अगर फैक्टराइजेशन आसानी से हो जाता है तो बेहतर रहेगा कि आप लोग फैक्टराइजेशन मेथड से ही सोल्व करें। अगर आसानी से नहीं होता है तो आप श्रीधराचार्य मेथड पे जा सकते हैं, अल्फा बीटा वहां से निकाल सकते हैं। चीजें और यहाँ पर है, कह रहा है कि सम और प्रोडक्ट निकालिए रूट्स का, तो आप निकाल दीजिए। दोनों रूट्स निकल गया है, एक रूट्स कितना है वन बाई टू और दूसरा रूट कितना है वन बाई थ्री, तो दोनों का सम और प्रोडक्ट आप लोग यहाँ पर खुद से कर लीजिए, ठीक है। तो ये चीजें यहाँ पे आ गई। अब देखिए एक और क्वेश्चन है, ये छोटा सा क्वेश्चन है यहाँ पे कि x square minus nine equal to zero, find roots, ये एक इक्वेशन है। अब ये सबसे पहले समझना है आपको क्या एक Quadratic Equation है, तो आंसर होगा यस है, ये Quadratic Equation है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक्स स्क्वायर का टर्म है। बाकी सर बोलेंगे सर एक्स वाला तो है ही नहीं, जरूरी नहीं कि एक्स रहे, एक्स स्क्वायर वाला लेकिन होना चाहिए और मैक्सिमम एक्स स्क्वायर ही होना चाहिए तभी ये क्वाड्रेटिक कहलाएगा। तो ये दे रखा है, ठीक है, ये क्वाड्रेटिक है। अब यहाँ पर देखिए इसको हम लोग क्या करते हैं, श्रीधराचार्य से भी सोल्व कर सकते हैं, बट वहाँ फॉर्मूला में जाने की कोई जरूरत हम लोग को नहीं है। सिंपली यहाँ सोल्व कर लेंगे कि x square minus nine equal to zero, यानी कि एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना आ गया, नाइन आ गया, तो एक्स इक्वल टू आ जाएगा प्लस माइनस रूट नाइन, यानी कि प्लस माइनस थ्री, तो अल्फा आ जाएगा प्लस थ्री और बीटा आ जाएगा माइनस थ्री। तो ये चीज़ें यहाँ से एक छोटा सा क्वेश्चन था जो काफी लोगों को ये क्लियर हो गया होगा, ठीक है, तो ये निकाल सकते हैं। अब अल्फा प्लस बीटा, इसका फॉर्मूला होता है माइनस बी बाई ए, या तो आप ऐसे निकालिए माइनस बी बाई ए करके, तो बी कितना है यहाँ पर जीरो है और ए का वैल्यू कितना है वन है, ये ऐसे निकाल सकते हैं, या फिर इन दोनों को सीधा आप लोग प्रोडक्ट कर दीजिए या फिर दोनों को सम कर दीजिए, तब भी यहाँ से सेम ही रिजल्ट आएगा। तो ये था आपका एक शानदार सा और अच्छा सा क्वेश्चन था, ठीक है, छोटा था बट आप लोगों को ध्यान रहेगा। यहाँ पर देखिए एक चीज बच्चे गलती करते हैं कि जब x का x square equal to nine रहता है, ठीक है, x square equal to nine या फिर x square equal to four आप लोग मान लीजिए, ठीक है, तो जब यहाँ पर बच्चे लिखते हैं तो एक्स का वैल्यू सीधा यहाँ पर टू लिख देते हैं, जबकि ये गलत है। अब ठीक है, आप क्लास टेंथ में करते होंगे बट अब ये गलत है। अब ये आ जाएगा प्लस माइनस टू आएगा, ठीक है, क्योंकि आप क्या करेंगे कि अगर यहाँ पर प्लस टू रखेंगे तब भी फोर आएगा और माइनस टू का स्क्वायर करेंगे तब भी फोर आएगा, ये दोनों इसका सोल्यूशन होता है। कभी भी आप ये गलती नहीं करेंगे कि सिर्फ प्लस टू लेके छोड़ देंगे अब क्लास इलेवेंथ में आने के बाद, नहीं तो गलती हो जाएगा, ठीक है। ये था हमारा। अब आइए हम कुछ होमवर्क दे देते हैं, आप लोग इसको करके जरूर आइएगा। ये हमारा है होमवर्क, ठीक है। <clears throat> इसका जो होमवर्क का जो आ, आ, ये आपका पीडीएफ होगा, इसको हम असाइनमेंट में अपलोड भी कर देंगे, तो आप लोग वहां से भी इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। जो बच्चे देख रहे हैं, अगर नहीं लिखना हो तो डाउनलोड करके इस क्वेश्चन को बना के आप लोग जैसे ही वहां पर क्या कर दीजिए कि जिस तरह से अपलोड किया हुआ है वैसे भी आप लोग सबमिट कर दीजिए बनाकर, पीडीएफ बनाकर हम उसको चेक कर लेंगे, ठीक है। तो पहला है कि write down the example of five quadratic equation, आपको पांच Quadratic Equation का एग्जाम्पल लिखना है कोई भी, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है कि सॉल्व फॉर एक्स, ये पांच आपको दिया हुआ है Quadratic Equation और यहाँ पे एक्स का वैल्यू निकालना है सभी इक्वेशन में। आप दोनों कर सकते हैं, हो सकता है फैक्टराइजेशन मेथड आप लोगों को जल्दी से आ गया होगा, फैक्टराइज करना आसान होगा तो फैक्टराइजेशन कीजिए, अदरवाइज श्रीधराचार्य मेथड से बनाइए, ए बी सी लिखिए, फिर डी निकालिए और अल्फा और बीटा निकाल लीजिए। ये छह, ये पांचों में यही चीज करना है। एक और क्वेश्चन यहाँ पे question number three, if alpha and beta is the roots of quadratic equation, ये कह रहा है कि अल्फा बीटा क्या है, इस Quadratic Equation का रूट्स है, तो बताइए कि अल्फा माइनस बीटा का वैल्यू कितना होगा, अल्फा माइनस बीटा का वैल्यू कितना होगा। तो ये चीजें आप लोगों को करनी है। आगे है ट्रिगोनोमेट्री से क्वेश्चन हम यहाँ पे डाल दिए हैं क्योंकि ट्रिगोनोमेट्री अभी अभी खत्म हुआ है इस लेक्चर से पहले। तो कह रहा है कि find the value of sine 570 degree, sine 570 degree का वैल्यू निकालिए, टेन 15 डिग्री का निकालिए, कॉस 600 डिग्री का निकालिए और साइन 1860 डिग्री का निकालिए। जरूर आप लोग क्वेश्चन कीजिएगा, अटेम्प्ट कीजिएगा, आपका रिवीजन भी हो जाएगा और साथ ही साथ आप लोग सीखेंगे भी ज्यादा से ज्यादा। फिर कह रहा है कि प्रूव that, आप साबित कीजिए कि टेन टू थीटा का value two tan theta by one minus tan square theta के बराबर होता है। हम आपको यहाँ पर थोड़ा हिंट दे देते हैं, यहाँ पर जो फॉर्मूला यूज होगा वो टेन ए प्लस बी वाला यूज होगा, ठीक है। टेन ए प्लस बी वाला फॉर्मूला यूज कीजिए और ए और बी दोनों के यहाँ पर थीटा रख दीजिए, यहाँ से सोल्यूशन निकल कर सामने आ जाएगा। <clears throat> तो ये था हमारा आज का Quadratic Equation और Quadratic Equation हमारा कंप्लीट हो चुका है। होप आप लोगों को लेक्चर अच्छे से समझ में आ रहा है। अगर आपको किसी भी तरह की डाउट होती है तब आपका जो बैच का जो ग्रुप है, जहाँ पर आप अपनी बातों को रखते हैं, वहाँ पर आप बात को रखिए। नेक्स्ट क्लास में हम आपके डाउट को दूर करने की पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है। या अब द, आ, दस बजे के आसपास आ, हम लाइव आते हैं, जहाँ पर बच्चे हमसे जुड़ते हैं और अपने सवाल हमसे लाइव क्लास में ही भी पूछ लेते हैं, तो वहाँ पर भी हम आपको आ, ये क-, आ, बता देंगे, ठीक है। क्वेश्चन आ, जो भी आप लोगों का डाउट होगा, चाहे पिछला क्लास में हो चाहे अभी के क्लास में हो, ये सारी चीज़ें हम वहाँ पर आपको सॉल्व कर देंगे। स्पेशली हम इसीलिए यहाँ पर लाइव आते हैं। साथ ही साथ आप लोग रेगुलर यहाँ पर कोर्स को कवर किया कीजिए, काफ़ी सारी चीज़ पढ़नी है। जैसे आज Quadratic Equation हुआ है, कल हम लोग लॉगरिथम करेंगे और जो लॉगरिथम है वो कल हमारा खत्म हो जाएगा। यानी कि एक दिन में हम लोग बेसिकली एक चैप्टर अभी के स-, आ, समय Mathematical Tools में खत्म कर रहे हैं और उसके बाद unit and dimension, scalar and vector, ये सारी चीज़ स्टार्ट करने वाले हैं। ये नहीं अगर आप लोगों को समझ में आए तो काफ़ी दिक्कत होगा, तो अपने टाइम टू टाइम ये चीज़ें क्लियर कर लीजिए। डेली आपका लेक्चर आ रहा है और अगर आप डेली करेंगे तो फिर आ, <clears throat> आप लोग ज़्यादा सीख पाएंगे चीज़ों को, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही। अच्छे से पढ़ाई कीजिए, अपने सेहत का ध्यान रखिए।